नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyan The Knowledge में। दोस्तों, आपने पान के साथ सुपारी खूब चबाई होगी और अगर आप हिंदू हैं तो आपने पूजा के दौरान सुपारी का खूब प्रयोग किया होगा। हिंदू धर्म में पूजा के लिए सुपारी एक बहुत अहम वस्तु है। लेकिन क्या आप जानते हैं, हिंदू धर्म की कुछ मान्यताओं के आधार पर मात्र एक सुपारी आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। सुपारी में आपकी सभी समस्याओं का समाधान करने की ताकत होती है। एक सुपारी आपके सभी बिगड़े काम बना सकती है। सुपारी चबाने के लिए तो प्रयोग होती ही है, लक्ष्मी गणेश की पूजा में भी सुपारी का बहुत महत्व है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि खाने की सुपारी और पूजा करने की सुपारी में बहुत अंतर होता है। पूजा के लिए जो सुपारी प्रयोग की जाती है वह पूरी तरह से अखंडित होती है। उस सुपारी का आकार अपेक्षाकृत छोटा होता है और ये पान गुटखे वाली सुपारी से अलग होती है। दोस्तों, हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार देवी देवताओं को सुपारी बहुत पसंद होती है। उनको भोग में सुपारी चढ़ाए जाने पर वे बहुत प्रसन्न होते हैं। कुछ मान्यताओं के अनुसार ऐसे टोटके बताए गए हैं जिनके माध्यम से आप अपने घर में सुख और समृद्धि ला सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको एक सुपारी का प्रयोग करना होगा। दोस्तों, आज सुपारी का आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रयोग बताने जा रहे हैं जिनको करने से आप अपनी समस्या को दूर कर सकते हैं। आने वाले कुछ दिनों में शनि जयंती है और शनि जयंती के दिन शाम के समय आप इस उपाय को ज़रूर करें। शनि जयंती के दिन शाम को एक सुपारी लें, उसे एक सिक्के के साथ कलावे में बांधकर पीपल के पेड़ के नीचे रख दें और इसके पश्चात पीपल का एक पत्ता तोड़कर घर ले आएं और फिर इसे गंगा जल से धोकर अपनी तिजोरी में रख दें। और दोस्तों, तिजोरी में रखते समय माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करें कि घर में धन की बरकत हो और सुख समृद्धि का वास हो। दोस्तों, इससे माँ लक्ष्मी की आप पर हमेशा कृपा बनी रहेगी। तो दोस्तों, आ, ये थी आज की हमारी विशेष जानकारी। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और हमारे YouTube channel Gyan The Knowledge को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।